गुड मॉर्निंग अज हम लोग जानेंगे कलास 10 के नंबर सिस्टम यानि संख्यापति के बारे में जो हमारा बेसिक कंसेप्ट है वास्तिक संख्याओं के गोण यानि वास्तिक संख्या के जो नियम है कुछ विशेश उनका गोण है यह हम जानेंगे सबसे पहला है हमारा सनवरक नियम सनवरक नियम जो होता है अगर किसी भी दो वास्तिक संख्याओं को हम एड कर देंगे तो उसका उत्तर जो होगा वास्तिक संख्याओं के रूप में प्राप्त होगा या दो हम वास्तिक संख्या को multiply कर देंगे, divide कर देंगे या हम लोग minus कर देंगे तो उसका answer जो आएगा वह वास्तिक संख्या में ही आएगा करम बिरमेनियम जो होता है दो वाश्चिक सांख्या को अगर हम add करते हैं और फिर इन दोनों का करम को बदल के add करते हैं तो दोनों का answer सेम आ जाएगा जैसे यहां 2 पलस 3 थीरी पलस 2 इकवल 5 ही होगा उसी तरह हम देख रहे हैं कि अगर दो वास्तिक संख्या को हम multiply करते हैं फिर इनके क्रम को बदल के multiply करते हैं तो answer हमारा दोनों equal ही आएगा जैसे 2 into 3, 3 into 2, equal 6 ही होगा इस नियों को क्या करते हैं? क्रम बिनिवाय नियों तीसरा जो होता है सहाचर या नियों यानि यदि 3 वास्तिक संख्या हो और उसमें से पहले 2 वास्तिक संख्या को जोड़ने के बाद तीसरे को जोड़ा जाए और दूसरी स्थिती में हम अंतिम 2 वास्तिक संख्या को जोड़के पहले को जोड़ा जाए तो इन दोनों का जो answer आएगा वो equal होगा इस नियम को कहते हैं सहाचार या नियम जैसे अगर 1 प्लस 2 करते हैं फिर प्लस 3 करते हैं तो 6 होगा और यहां चलों हम दखते हैं कि अंतीम 2 प्लस 3 करेंगे तो 5 और 1 6 तो इस नियम को 3 प्लस 2 करेंगे और 1 को एट करेंगे तो यहां भी 6 हो जाएगा यहां भी 6 यानि दुनो इक्वल हो जागा इस नियम को हम लोग खाते हैं सहाचार या नियम अब हम चौत्य नियम को देखते हैं बंटन नियम यह एक ऐसा मियम होता है कि अगर दो वास्तिक संख्या के जोड में तीसरे नमबर से तीसरे वास्तिक संख्या से गुणा करते हैं इस नियम को बाठने का नियम है दोबाग में बट जाना इस नियम को हम लोग बंटन नियम करते हैं योज यपरतिलोम अगर किसी नंवर में ऐसा कोई नंवर एड़ कर दे जिस्ते इसका result is 0 हो जाए तो जिस नंवर को हम लोग एड़ करेंगे यह नंवर योज यपरतिलोम कहला आएगा यानि कोई वास्तिक संख्या a है तो इसका योज यपरतिलोम जो होगा माइनस ए हो गा हम लोग बात करेंगे बिभाजता की जाच यानि दूसे बिभाजता की जाच अगर किसी संख्या की इकाई अस्थान पर 0 हो, 2 हो, 4 हो, 6 हो, और 8 हो अगर किसी भी संख्या के इकाय अस्थान पर 0, 2, 4, 6, 8 हो तो वह सारी संख्या है करमसा 2 से पूरा-पूरा विभाजित होती है एक्जांपल में यह देख सकते है यहाँ पर इकाय अस्थान पर 6 है, 8 है, 0 है तो यहाँ तीनों नंबर जो होगा, वहाँ दो से पूरा-पूरा विभाजित होगा तीन से विभाजिता के जांच अगर किसी संख्या के अंको का योग, अंको को जोड़ कर यदि तीन से विभाजित हो जाए तो वह पूरा संख्या क्या होता है तीन से विभाजित होता है जैसे यहाँ एक संख्या है 2745 इन सभी अंकों को हम जोड़ते हैं दो और साथ नौ नौ और चार तेरा तेरा पांच अठारा जो होता है वह तीन के टेबल में आता है इसलिए यहाँ पूरा जो नम्म होता है वह तीन से विभाजित होगा चार से विभाजिता की जाच अगर किसी संख्या के अंतिम दो अंक्याने इकाई और नहाई से बनी संख संख्या अगर चार के टेबल में आए या चार से विभाजित हो जाए तो यहाँ पूरी संख्या चार से विभाजित होती है या अंतिम इकाई और दहाई के अंख सुन्ने हो तो यहाँ पूरी संख्या भी चार से विभाजित होती है कि फाइट